Hello dear students, welcome back to our channel Gyan lab. तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं न्यूरल control and coordination के आगे का पार्ट, जिसमें हम पढ़ेंगे nervous system in planaria के बारे में। तो हमने हमारे फर्स्ट लेक्चर में, जो इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, उसमें हमने पढ़ा था कि control and coordination क्यों इंपॉर्टेंट है। और सबसे पहला एनिमल फाइलम पॉरीफेरा, जिसका एक एग्जाम्पल है स्पॉन्जेस, ये एक ऐसे एनिमल ऑर्गेनिज्म है जिनके अंदर nervous system होता ही नहीं है, जिनके पास अलग अलग टाइप के सेल्स तो होते हैं लेकिन ना ही उन सेल्स के टिश्यूज और ना ही ऑर्गन्स होते हैं, जिसके वजह से they do not have nervous system. फिर हमने हमारे सेकेंड लेक्चर में पढ़ा nervous system in hydra के बारे में। Hydra belongs to phylum Cnidaria और हाइड्रा के अंदर सबसे पहला सिंपल nervous system देखा गया था जो कि डिफ्यूज टाइप का था। हमने क्या पढ़ा था कि सारे ऑर्गेनिजम्स में, मतलब नाइडेरिया के बाद जितने भी फाइलम्स हैं सारे ऑर्गेनिजम्स में डिफ्यूज टाइप का nervous system देखा जाता है। लेकिन अगर हम ह्यूमंस का एग्जाम्पल ले, यानी जैसे जैसे एनिमल की स्पीशीज इवॉल्व होगी वैसे वैसे nervous system का कॉम्प्लेक्सिटी लेवल भी बढ़ता जाएगा। तो हायर एनिमल्स में कैसे nervous system दिखाई देते हैं? Centralised nervous system. Centralised nervous system का मतलब होता है कि बॉडी में कहीं से भी कोई भी सेंसेशन अगर रिसीव हो रहा है तो वो एक पर्टिकुलर सेंटर में जाएगा और वहीं से उसको मैसेजेस मिलेंगे। तो हमारी बॉडी में, यानी अगर मैं ह्यूमंस का एग्जाम्पल लूँ तो हमारी बॉडी में सेंट्रल nervous system प्रेजेंट है, जिसमें नर्व्स बॉडी में डिफ्यूज्ड है, लेकिन वो नर्व्स सेंसरी न्यूरॉन से बनी है जो मैसेजेस रिसीव करती हैं, ब्रेन को लाकर देती हैं या स्पाइनल कॉर्ड को लाकर देती हैं, और फिर बदले में मैसेज उस जो हमारा ब्रेन या सेंट्रल nervous system है उस मैसेज को रीड करता है और फिर मोटर नर्व्स के थ्रू अपना मैसेज डिलीवर करता है। तो आज हम पढ़ेंगे ऐसे ही एक फाइलम के बारे में which is Platyhelminthes. आपने दस फाइलम पढ़े हैं आपके इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, Porifera, Cnidaria, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, ऐसे करके आपने नौ से दस फाइलम पढ़े थे, जिसमें से हमने सबसे पहला फाइलम देखा पॉरीफेरा, उसमें nervous system नहीं है। सेकंड फाइलम हमने देखा नाइडेरिया, जिसका एग्जाम था एग्जाम्पल था हाइड्रा, उसके अंदर सिंपल टाइप का nervous system है, यानी डिफ्यूज टाइप का nervous system है। फिर तीसरा फाइलम आज हम देखेंगे प्लेटीहेलमिन्थस का, जिसके अंदर सबसे पहला कॉम्प्लेक्स nervous system देखा गया था। देखो, पॉरीफेरा में nervous system नहीं था, नाइडेरिया में सिंपल nervous system था, और प्लेटीहेलमिन्थस का एग्जाम्पल प्लेनेरिया जो है उसमें सबसे फर्स्ट कॉम्प्लेक्स nervous system देखा गया था। प्लेटीहेलमिन्थस मतलब क्या होते हैं? प्लेटी मतलब फ्लैट और हेलमिन्थस यानी कि worm like structures. Okay, so देखो इंट्रोडक्शन से पढ़ते हैं क्या बताया गया है हमको इसके बारे में।
Planaria is a flat worm. Platyhelminthes का एग्जाम्पल है प्लेनेरिया, प्लीज इसको याद रखना। प्लेनेरिया फाइलम जो है उसका एग्जाम्पल है Platyhelminthes. It is a flat worm belonging to the phylum Platyhelminthes. It is the most primitive animal with a central nervous system. मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, प्रिमिटिव वर्ड का मतलब होता है फर्स्ट, यानी सबसे पहला ऑर्गेनिज्म। नाइडेरिया में सबसे पहला ऑर्गेनिज्म, मतलब नाइडेरिया एक ऐसा फाइलम था जिसके अंदर सबसे पहली बार सिंपल nervous system देखा गया, और प्लैटीहेलमिन्थस ऐसा फाइलम है जिसके अंदर सबसे पहली बार कॉम्प्लेक्स nervous system देखा गया। देखो कंफ्यूज मत होना, नाइडेरिया में भी nervous system देखा गया, प्लैटीहेलमिन्थस में भी nervous system देखा गया, लेकिन नाइडेरिया में सिंपल nervous system देखा गया यानी डिफ्यूज टाइप का, और प्लैटीहेलमिन्थस में कॉम्प्लेक्स nervous system देखा गया यानी कि सेंट्रलाइज टाइप का। Okay, so central nervous system. So planaria is a flat worm belonging to the phylum Platyhelminthes. It is the most primitive animal with a central nervous system located on the ventral side of the body. तो क्या बताया गया हमको यहाँ पर कि ऐसा कोई फ्लैट वर्म है, इस फ्लैट वर्म के अंदर सेंट्रल nervous system प्रेजेंट है, लेकिन वो सेंट्रल nervous system कहाँ पर प्रेजेंट है? वेंट्रल साइड में। मतलब ये उसके आगे का साइड और ये उसके पीछे का side, this is dorsal, this is ventral. तो वो जो सेंट्रल nervous system प्रेजेंट है हमारे प्लेनेरिया में, वो nervous system कहाँ पर प्रेजेंट है? वेंट्रल साइड में। जैसे मेरा चेहरा वेंट्रल साइड में है, ये मेरा डोर्सल साइड है, ये मेरा एंटीरियर रीजन है, मेरे पैर पोस्टीरियर रीजन है, और मेरा साइड साइड का जो एरिया है ये लेटरल रीजन है। तो वेंट्रल साइड यानी आगे का साइड। तो हमारा जो प्लेनेरिया है इसके अंदर सेंट्रल nervous system कहाँ पर लोकेटेड है? On the ventral side of the body. Okay, it consists of a mass of cerebral or cephalic ganglion appearing like an inverted U-shaped brain. इसको मैं आपको ड्रॉ करके बताती हूँ। ओके, तो ये देखिए यहाँ पर हमने प्लेनेरिया का डायग्राम बनाया हुआ है। इसके अंदर आपको लैडर टाइप nervous system देखने को मिलेगा। लैडर का मतलब होता है सीढ़ी के जैसे, step by step by step ऐसे आपको ये nervous system देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हमने क्या पॉइंट पढ़ा था कि हमको यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, It consists of a mass of cerebral or cephalic ganglion appearing like an inverted U-shaped brain. ठीक है, इधर देखो क्या बताया गया हमको, ये देखो ये जो इन्वर्टेड यू शेप का ब्रेन बना है, देखो यहाँ पर क्या बोला है, सिफेलिक गैंग्लियन मतलब क्या होता है, सिफेलिक ये वर्ड हेड से रिलेटेड है। जब भी अपने हेड से या अपने ब्रेन रीजन से कोई भी नर्व्स निकलती हैं तो उसको आप सेरिब्रल गैंग्लियन बोल सकते हो या सिफेलिक गैंग्लियन बोल सकते हो। सिफेलिक बेसिकली ये टर्म आपके सर से रिलेटेड है, आपके ब्रेन से रिलेटेड है, आपके हेड से रिलेटेड है। ओके, सो क्या बोला गया है हमको यहाँ पर कि हमको यहाँ पर ढेर सारी नर्व्स दिखाई दे रही हैं। ये देखो, ये बंडल देखो और ये बंडल देखो, ऐसे बहुत सारे नर्व्स मिलके ऐसा एक गैंग्लियन जैसा स्ट्रक्चर बना रहे हैं। गैंग्लियन मतलब क्या होता है, बहुत सारे नर्व्स मिलके जब ऐसा राउंड राउंड स्ट्रक्चर बनाते हैं तो इसको हम बोलते हैं गैंग्लियन। इसको हम क्या बोलते हैं, गैंग्लियन। तो हमको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, ये एक बहुत सारी नर्व्स मिलके यहाँ पर एक गैंग्लियन जैसा स्ट्रक्चर बना रही हैं और कुछ बंडल मिलके यहाँ पर गैंग्लियन जैसा स्ट्रक्चर बना रही हैं। और ये गैंग्लियन जैसे स्ट्रक्चर के वजह से यहाँ पर हमको यू शेप्ड ब्रेन देखने को मिल रहा है। क्या देखने को मिल रहा है हमको यहाँ पर, ऐसा देखो, ऐसा यू शेप्ड ब्रेन देखने को मिल रहा है। तो इसको हम बोलते हैं यू शेप्ड ब्रेन। ओके, जो इन्वर्टेड उल्टा यू के जैसा दिखाई दे रहा है, सीधा यू नहीं दिखाई दे रहा है, उल्टा यू के जैसे दिखा रहा है। और इसके ऊपर दो सिफेलिक गैंग्लियन बने हैं। क्या बने हैं, दो सिफेलिक गैंग्लियन। अब अगर आप पोस्टीरियर साइड में देखोगे या डोर्सल साइड में देखोगे तो इस गैंग्लियन गैंग्लियन के नीचे, मतलब ऐसा इमेजिन करो कि ये दो ऐसी गैंग्लियन है और इस गैंग्लियन के उल्टी तरफ, मतलब यहाँ पर ऐसा इमेजिन करो, रुको मैं आपको बताती हूँ। ऐसा इमेजिन करो कि ये आपके दो गैंग्लियन है, इसके नीचे ऐसा उल्टा यू शेप का ब्रेन बना है। देखो ऐसा इन्वर्टेड यू शेप का ब्रेन बना है और इस गैंग्लियन के पीछे की तरफ, एक मिनट हाँ, इस गैंग्लियन के डोर्सल सरफेस पे आपको दो आई सॉकेट्स दिखाई देंगे। क्या दिखाई देंगे, दो आई सॉकेट्स। ये जो ब्लैक मार्कर का ढक्कन आपको दिखाई दे रहा है, these are the eye sockets. तो आपका जो प्लेनेरिया होता है, प्लेनेरिया में कैसा nervous system दिखाई देता है, लैडर टाइप के nervous system, मतलब सीढ़ी जैसा nervous system दिखाई देता है। बहुत सारे नर्व फाइबर्स जैसे लैडर के जैसे यहाँ से ट्रैवल करते हैं। बहुत सारे नर्व फाइबर्स मिलके सबसे पहले हेड रीजन में ब्रेन बनाते हैं। ब्रेन कैसे बनाते हैं, वो दो गैंग्लियोनेटेड स्ट्रक्चर बनाते हैं और उन गैंग्लियन से पास होने वाली नर्व्स ऐसे इन्वर्टेड यू शेप के जैसे दिखती है। ऐसे ये देखो, दो हाथ जोड़ने के बाद ये कैसे इन्वर्टेड उल्टा यू दिख रहा है, तो ऐसे इन्वर्टेड यू शेप के जैसा ब्रेन दिखाई देता है। और इन गैंग्लियन के डोर्सल साइड में आई सॉकेट प्रेजेंट है। तो देखो इधर पे थियोरी में क्या बताया गया है, अब थियोरी देख लेते हैं। So it consists of a mass of cerebral or cephalic ganglion appearing like an inverted U-shaped brain. This lie in the anterior or head region. ये ब्रेन कहाँ पर प्रेजेंट है, हेड रीजन में प्रेजेंट है। ये इसका हेड रीजन है, ये इसका बॉडी है और नीचे उसका टेल आएगा। So the brain is present on the anterior head region and from each ganglion arises nine branches towards the outer side. और हर एक गैंग्लियन से आप इधर पे देखो, हर एक गैंग्लियन से कितनी नर्व्स निकल रही हैं, अप्रॉक्सीमेटली नाइन नर्व्स निकल रही हैं, इस साइड भी और इस साइड भी। एक एक गैंग्लियन से अप्रॉक्सीमेटली कितनी नर्व्स निकल रही हैं, नाइन नर्व्स निकल रही हैं। Okay, so each ganglion, from each ganglion arises nine branches of nerves towards the outer side. Ventrally from below the ganglion arise a pair of ventral nerve cords.
आगे की तरफ, मतलब ये ये वाला एंड डोर्सल है, ये वाला एंड डोर्सल है, लेकिन वेंट्रल साइड से हमको क्या दिखाई दे रहा है कि यहाँ से एक बड़ी सी नर्व निकलेगी और यहाँ से एक बड़ी सी नर्व निकलेगी। ये देखो वेंट्रल साइड से एक बड़ी सी नर्व दिखाई दे रही है। ये देखो जो मैं ब्लैक कलर से बनाने जा रही हूँ, ये एक नर्व और ये वाली एक नर्व, ये वेंट्रल साइड से दोनों गैंग्लियन से, सी वेंट्रल साइड से हमारे गैंग्लियन के वेंट्रल साइड से जो दो लंबी नर्व्स निकलती हैं उनको हम बोलते हैं वेंट्रल नर्व कॉर्ड। क्या बोलते हैं उनको हम? Ventral nerve cord. So ventrally from below the ganglion arise a pair of ventral nerve cords. दो वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स निकलती हैं और लॉन्ग नर्व कॉर्ड्स, आप इसको लॉन्ग नर्व कॉर्ड्स भी बोल सकते हो। These are interconnected to each other. ये दोनों नर्व कॉर्ड्स एक दूसरे से कैसे इंटरकनेक्टेड हैं? ट्रांसवर्स नर्व्स की मदद से। ये देखो ये बीच में जो सीढ़ी के जैसा ये बना है ना डायग्राम, ये इनको हम बोलते हैं ट्रांसवर्स नर्व्स। क्या बोलते हैं इनको हम? Transverse nerves. तो ये वाला बड़ा वाला नर्व कॉर्ड और ये लंबा वाला नर्व कॉर्ड, ये दोनों एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड हैं? मतलब इमेजिन करो कि ये एक नर्व कॉर्ड है और ये एक वेंट्रल नर्व कॉर्ड है, और इन दोनों को अरेंज करने के लिए ऐसे इनके बीच में से ये ट्रांसवर्स नर्व्स पास हो रहे हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी यही बताया गया है, ये एक नर्व कॉर्ड है, ये एक नर्व कॉर्ड है और इनके बीच बीच में से ट्रांसवर्स नर्व्स पास हो रहे हैं। इनका दूसरा नाम है कमिशर। इनका दूसरा नाम क्या है? कमिशर। हमेशा याद रखो इस चैप्टर में ये वर्ड बहुत बार आने वाला है। कमिशर वर्ड का मतलब क्या होता है? Connecting fibre. कमिशर मतलब क्या होता है? Connecting nerve fibre. Commissure मतलब क्या होता है? Connecting fibre. इस वर्ड को रट लो, अच्छे से समझ लो। ओके, सो क्या बोला हमने यहाँ पर कि हमारा जो प्लेनेरिया है या प्लैटी हेलमिन्थस है, इनके पास ढेर सारे नर्व सेल्स हैं और उन नर्व सेल्स ने मिलकर नर्व फाइबर बनाई है। वो नर्व फाइबर्स एक साथ हेड रीजन में गैंग्लियन जैसा स्ट्रक्चर बना रहे हैं और उन गैंग्लियोनेटेड नर्व्स से टोटल नाइन नाइन ब्रांचेस निकल रही हैं ऊपर की तरफ एंटीरियर रीजन में, और वेंट्रल साइड में दो लंबी लंबी नर्व कॉर्ड्स निकल रही हैं। ये दोनों लंबी लंबी नर्व कॉर्ड्स आपस में कैसे कनेक्टेड हैं? ट्रांसवर्स नर्व्स की मदद से, जिनका दूसरा नाम है कमिशर। कमिशर मतलब होता है कनेक्टिंग फाइबर। तो देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, these are interconnected to each other by transverse nerve. यहाँ ट्रांसफर लिखा है, आपके टेक्स्ट बुक में ट्रांसफर लिखा है, उसको कट करके ये स्पेलिंग लिखो transverse. Okay, so they are connected by transverse nerve और commissure in a ladder like manner. Ladder यानी सीढ़ी के जैसे। ओके, जे जिने असतात ना, जिन्यांमध्ये कसे पायरे असतात, तर हे जे ट्रान्सवर्स नर्व्स आहेत ते पायऱ्यांसारखे दिसत आहेत, म्हणून ह्याला आपण सांगतो की प्लेनेरियामध्ये आपल्याला लॅडर लाईक nervous system बघायला मिळतं। ठीक है, ओके।
अब आगे देखो क्या बोला गया है, the peripheral nerve plexus arising laterally from nerve ventral nerve cord. और क्या देखा जा रहा है कि ये जो दो वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स निकल रहे हैं, इन वेंट्रल नर्व कॉर्ड से साइड साइड में पेरिफेरल nervous system निकल रहा है। मतलब ये जो साइड साइड से नर्व्स निकल रही हैं, ये देखो ब्लैक कलर से लेबल कर रही हूँ, ये जितनी भी साइड साइड से नर्व्स निकल रही हैं, इन सारी नर्व्स को हम बोलेंगे पेरिफेरल nervous system. क्या बोलेंगे इनको हम? Peripheral nervous system. Peripheral nervous system मतलब क्या होता है? आपके सेंट्रल nervous system से जो नर्व्स निकलती हैं और पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं, उसको हम बोलते हैं पेरिफेरल nervous system. तो हमारे प्लेनेरिया में पेरिफेरल nervous system कहाँ से निकल रहा है? वेंट्रल नर्व कॉर्ड से। ये आपकी दो लंबी लंबी वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स है, इनके बीच में ट्रांसवर्स नर्व्स है, और वेंट्रल नर्व कॉर्ड के साइड साइड से, पेरीफेरी मतलब साइड साइड में, इस साइड भी पेरिफेरल nervous system है और इस साइड भी देखो कितनी सारी नर्व्स निकली हैं, ये भी आपका पेरिफेरल nervous system है। ओके, अब आगे देखो क्या बोला गया, नर्व प्लेक्सस। इस सेंटेंस में नर्व प्लेक्सस वर्ड जो यूज किया था, ये वर्ड भी बार बार आने वाला है आपकी थियोरी में। प्लेक्सस मतलब क्या होता है? बंडल। प्लेक्सस मतलब क्या होता है बच्चों? बंडल। बहुत सारी नर्व्स जब एक साथ बंडल बना लेती हैं तो उसको हम प्लेक्सस बोलते हैं। कोई भी नर्व होने दो, बहुत सारी आर्टरीज अगर एक साथ बंडल बना लेंगी तो उसको भी हम प्लेक्सस बोलेंगे। बहुत सारे वेन्स अगर एक साथ आकर बंडल बना लेंगे तो उसको भी हम प्लेक्सस बोलेंगे। समझो ये बहुत सारे मार्कर्स मिलकर एक साथ आ गए तो इसको हम बोलेंगे मार्कर प्लेक्सस। तो ऐसे ही यहाँ पर आपको नर्व प्लेक्सस देखने को मिल रहा है, मतलब बहुत सारे नर्व्स निकल रहे हैं पेरिफेरल सिस्टम बनाने के लिए। The peripheral nervous system include sensory cells arranged in lateral cords in the body. और ये पेरिफेरल nervous system में आपके कौन से सेल्स इन्वॉल्व हैं? ये पेरिफेरल nervous system में कौन से सेल्स इन्वॉल्व हैं प्लेनेरिया के? Sensory cells. Sensory cells का क्या फंक्शन होता है बच्चों? मैसेज रिसीव करना। एनवायरनमेंट में अगर कुछ भी चेंजेस हो रहे हैं तो उस स्टिमुलस को रिसीव करना, ये काम होता है सेंसरी सेल्स का। अब आगे देखो क्या बताया गया है, a pair of photosensory structure, यानी कि आईज। फोटोसेंसरी स्ट्रक्चर मतलब ये हाईफाई नाम है, फोटोसेंसरी स्ट्रक्चर मतलब कि आंखें। So a pair of photosensory structure, the eyes are located on dorsal side of the brain. तो हमारे हमारे न्यूरॉन की जो आईज हैं उनकी आईज कहाँ पर प्रेजेंट है? डोर्सल रीजन में। मैंने आपको पहले ही बताया था, आपको याद है या अब भी जस्ट बताया था मैंने कि ये आपके दो गैंग्लियन है, ये आपके दो गैंग्लियन है और गैंग्लियन के डोर्सल साइड में दो आईज प्रेजेंट है। डोर्सल मतलब पीछे की तरफ, अपोजिट साइड में, और वेंट्रल साइड से क्या निकल रहा है? Ventral nerve cords. पीछे से आई सॉकेट्स प्रेजेंट है और आगे की तरफ वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स प्रेजेंट है। मतलब इमेजिन करो कि आपका ये जो प्लेनेरिया है वो ऐसा सोया हुआ है, ऐसा सोया हुआ है, तो उसकी आईज आपको ऐसे देखने को मिलेगी, ऐसे ऊपर की तरफ देखने को मिलेगी। तो ये डोर्सल सरफेस है, ये प्लेनेरिया का डोर्सल सरफेस है और ये उसका वेंट्रल सरफेस है। तो वेंट्रल सरफेस से दो नर्व कॉर्ड्स निकल रही है, ऐसे दो लंबी लंबी वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स निकल रही हैं, और डोर्सल सरफेस में उन्हीं नर्व कॉर्ड्स के सॉकेट से आईज बनी हुई हैं।
कंफ्यूज मत हो, ये डोर्सल साइड है, ये वेंट्रल साइड है। डोर्सल साइड में प्लेनेरिया की आईज का सॉकेट है और वेंट्रल साइड में दो नर्व कॉर्ड्स निकल रही हैं। ओके, ऑल राइट, सो आगे देखो क्या बोला गया है। All there sorry also there are single sensory cells scattered in the body. तो मतलब ये जो पेरिफेरी nervous system है, ये जो पेरिफेरल nervous system है, इनकी मदद से बॉडी में बहुत सारे सेंसरी सेल्स फैले हुए हैं। कुछ sensory cells peripheral nervous system की मदद से फैले हुए हैं और कुछ periphery cells single single cells हैं जो आपके प्लेनेरिया के बॉडी में डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। ठीक है, ओके, तो अब देखो आगे पढ़ते हैं। ये था आपका फाइलम प्लेटीहेलमिन्थस के बारे में। हमने तीन फाइलम डिटेल में पढ़े, phylum Porifera, phylum Cnidaria, phylum Platyhelminthes. Phylum Porifera में nervous system ही नहीं था, नाइडेरिया फाइलम में सिंपल nervous system था, प्लेटीहेलमिन्थस में सबसे पहला सेंट्रल nervous system था। ठीक है, अब देखो आगे क्या बताया गया है। In the above examples of hydra, planaria and the earlier studied, आपने ग्यारहवीं में कॉकरोच के बारे में पढ़ा था और ह्यूमंस के बारे में पढ़ा था। We have seen the gradual evolution और changes of the neural system. आप हाइड्रा का एग्जाम्पल ले लो, पॉरीफेरा का एग्जाम्पल ले लो, नाइडेरिया का एग्जाम्पल ले लो, या फिर प्लेनेरिया का एग्जाम्पल ले लो, कॉकरोच का या ह्यूमंस का, जितने भी एग्जाम्पल्स आप पढ़ रहे हो, एक कॉमन चीज क्या देखने को मिल रही है हमको यहाँ पर कि जो सबसे लोअर लेवल के ऑर्गेनिजम्स है, एनिमल्स है, उनका nervous system सबसे अनडेवलप्ड था। जैसे जैसे एनिमल्स का स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर कॉम्प्लिकेट होना चालू हुआ, वैसे वैसे nervous system इवॉल्व होना स्टार्ट हुआ। ओके, जब आप छोटे रहते हो तभी, बचपन में ही एक साल के जब रहते हो तभी आप ओलंपिक नहीं जीतते हो ना, धीरे धीरे करके आप प्रैक्टिस करते हो, आपके अंदर इवोल्यूशन होता है, चेंजेस होते हैं और फिर आप चीज़ों को अडेप्ट करते हो। ठीक उसी तरीके से एनिमल्स में भी होता है। nervous system स्टार्टिंग के स्पीशीज में बहुत सिंपल टाइप का हुआ करता था या नहीं होता था, जैसे पॉरीफेरा। लेकिन जैसे जैसे स्पीशीज इवॉल्व होते गए, जैसे जैसे टाइम बदलता गया, nervous system के अंदर भी इवोल्यूशन देखने को मिले। There is a high level of specialization in the formation of neurons as electrically signaling cells and also in the entire system gradually from a diffuse neural system to a centralized neuron, uh, nervous system. क्या बोला गया है हमको इधर पे, धीरे धीरे करके पहले के एनिमल्स में सिर्फ क्या देखने को मिलता था, देखो ये इतने बड़े सेंटेंस का मतलब क्या है। पहले के एनिमल्स में क्या देखने को मिलता था, पहले यानी पॉरीफेरा फाइलम, नाइडेरिया फाइलम के जो एनिमल्स थे उनमें क्या देखने को मिलता था, एकदम सिंपल टाइप का nervous system, डिफ्यूज टाइप का nervous system. मतलब बॉडी में सिर्फ सेंसरी सेल्स फैले हुए होंगे ना, उनके पास मोटर न्यूरॉन्स होंगे ना, उनके पास ब्रेन होगा, मतलब एकदम बेसिक बेसिक। लेकिन धीरे धीरे करके जैसे जैसे इवोल्यूशन हुआ वैसे वैसे इलेक्ट्रिकल सिग्नलिंग स्टार्ट हुआ। इलेक्ट्रिकल सिग्नलिंग यानी बॉडी में सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड कैल्शियम, इन आयंस के वजह से हार्मोन्स बनना स्टार्ट हुए। तो इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रिकल सिग्नलिंग। तो बॉडी में धीरे धीरे करके जो इवोल्यूशन हो रहा है, केमिकल सिग्नल्स रिलीज हो रहे हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, डिफ्यूज सिस्टम थोड़ा और डेवलप होते जा रहा है। देखो बचपन में जब आप छोटे रहते हो तो आपको सारी चीजें नहीं आती हैं, धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते आप मैथ्स में एक्सपर्ट हो जाते हो, आपकी राइटिंग अच्छी हो जाती है, आप स्पोर्ट्स में अच्छे हो जाते हो। तो ये धीरे धीरे होता है ना। ऐसे ही हजारों साल लग गए एनिमल्स को इवॉल्व करने में, nervous system डेवलप होने में। तो पहले nervous system ही नहीं था, धीरे धीरे करके सिंपल nervous system आया, फिर थोड़ा और धीरे धीरे करके सेंट्रल nervous system आया, उन सेंट्रल nervous system में भी आगे डेवलपमेंट्स देखने को मिली। Okay, The expansion into a properly organized system involving the brain, its gradual expansion in size and functions. धीरे धीरे करके क्या देखने को मिला हमको कि जैसे जैसे nervous system डेवलप हुआ वैसे वैसे एनिमल्स का बॉडी, एनिमल्स का साइज, एनिमल्स का ब्रेन का साइज बढ़ने लगा। पहले ह्यूमंस या जो एनिमल्स थे वो ज़्यादा ब्रेन का इस्तेमाल नहीं करते थे, तो उनके ब्रेन का साइज छोटा होता था, ज़्यादा फंक्शन नहीं होता था। लेकिन जैसे जैसे फंक्शन बढ़ने लगा, जैसे जैसे डेवलपमेंट होने लगी, साइज बड़ा होने लगा, साइज बड़ा होने लगा तो बॉडी में चेंजेस होने लगे। आप फिफ्थ चैप्टर में जो लास्ट कॉलम दिया गया है जहां पर क्रेनियल कैपेसिटी की बात की है, फिफ्थ चैप्टर में जो लास्ट टेबल दिया है वहां पर क्रेनियल कैपेसिटी करके एक रो है, उसमें क्या बताया गया है कि पहले के जो एनिमल्स थे उनके पास ब्रेन की जगह ही नहीं होती थी। धीरे धीरे करके जैसे जैसे एनिमल्स में एवोल्यूशन हुआ, उनके ब्रेन के लिए उनकी क्रेनियम में जगह बनने लगी, क्रेनियल कैपेसिटी इंक्रीज होने लगी। तो ऐसे ही जैसे जैसे एवोल्यूशन होता है nervous system में चेंजेस होते हैं, बॉडी में चेंजेस होते हैं, साइज बदलते जाती है, फंक्शंस बदलते जाते हैं। और आगे क्या बताया गया है, This had led to centralization of various sense organs assisting in coordinating the internal environment with that of the external environment. अगर आपकी बॉडी में properly well developed central nervous system है तो आपकी बॉडी में control and coordination भी देखने को मिलेगा। control and coordination का मतलब क्या होता है, जब बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स बाहर बदलने वाले एक्सटर्नल क्लाइमेट के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं। समझो बाहर ठंडी लग रही है तो हमारी बॉडी में हीट रिलीज होना स्टार्ट हो जाती है और इसी वजह से हमारा शरीर गर्म हो जाता है। बाहर गर्मी हो रही है तो हमारी हमको पसीना आने लगता है। तो ये सब कैसे पॉसिबल है? क्योंकि हमारी बॉडी एनवायरनमेंट को अडेप्ट करती है, एनवायरनमेंट में होने वाले बदलाव को एब्जॉर्ब करती है, हमको स्टिमुलस मिलता है, हमारी बॉडी में जो सेंसरी सेल्स है उसको स्टिमुलस मिलता है तो ब्रेन उसके अकॉर्डिंग अपने आप को चेंज करता है। तो जब इंटरनल एनवायरनमेंट चेंज होता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के वजह से, तो इसी को तो हम बोलते हैं control and coordination. Okay, Also, their evolution of a complex networking system which efficiently transmits signals between one part of organ to the other organ or uh, other part of the body. तो यहाँ पर हमको लास्ट में क्या बताया गया है कि जैसे जैसे बॉडी का nervous system डेवलप हुआ, धीरे धीरे करके इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट्स के बीच में बैलेंस बैठने लगा और धीरे धीरे करके अगर आपके बॉडी के एक ऑर्गन को स्टिमुलस मिल रहा है तो आपकी बॉडी का दूसरा ऑर्गन एक्शन लेगा। तो कौन सा ऑर्गन क्या एक्शन करेगा ये कौन डिसाइड करता है? Central nervous system. तो मेरे बोलने का कंक्लूजन ये है कि हमने सबसे पहले पढ़ा पॉरीफेरा के बारे में, जिनके पास nervous system नाम की कोई चीज ही नहीं थी, जिनके पास सिर्फ बेसिक सेल्स थे सर्वाइव करने के लिए। फिर हमने पढ़ा नाइडेरिया के बारे में, जिसमें हमने हाइड्रा का एग्जाम्पल लिया, जिसके पास सबसे पहला सिंपल nervous system देखा गया जो डिफ्यूज टाइप का था, मतलब उनकी बॉडी में नर्व सेल्स तो थे लेकिन वो फैले हुए थे। फिर हमने पढ़ा प्लैटी हेलमिन्थस के बारे में, जिनके पास सबसे पहला सेंट्रल nervous system देखा गया। और इसी तरीके से धीरे धीरे एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, एस्केलमिन्थस, धीरे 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 करके जैसे जैसे फाइलम्स इवॉल्व होते गए, nervous system इवॉल्व होते गया और एंड रिजल्ट है ह्यूमंस। ह्यूमंस का जो क्रेनियल कैपेसिटी है अप्रॉक्सीमेटली फोर्टीन फिफ्टी सी सी है, मतलब हमारी खोपड़ी के अंदर बहुत ज्यादा जगह प्रेजेंट है ब्रेन प्रेजेंट होने के लिए। तो जैसे जैसे ह्यूमंस के बॉडी में इवोल्यूशन हुआ, उनके ब्रेन में इवोल्यूशन हुआ, साइज बढ़ी, फंक्शन चेंज हुए, इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट एक्सचेंज होने लगे और इस तरीके से कॉम्प्लेक्स nervous system तैयार हुआ, यानी सेंट्रल nervous system तैयार हुआ। सेंट्रल nervous system से जुड़ा हुआ है पेरिफेरल nervous system और ऑटोनॉमस nervous system. अब नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे nervous system कौन से सेल्स से बनता है, यानी न्यूरल टिश्यूज के बारे में, जिसमें हम दो टाइप के सेल्स के बारे में एकदम डिटेल में स्टडी करेंगे, न्यूरॉन्स एंड न्यूरोग्लियल सेल्स के बारे में। तो आप बने रहो हमारे चैनल के साथ, हम आपके लिए ऐसे ही नई नई वीडियो, इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहेंगे। और I hope कि आप हमारा लाइव क्रैश कोर्स भी अटेंड कर रहे हो, क्योंकि उसमें हमने एंट्रेंस क्वेश्चन सॉल्व कराना स्टार्ट किया है। जी हाँ, आपने सही सुना, अगर हमारे लिए पॉसिबल हुआ तो हम हर लेक्चर के बाद चार से पांच एंट्रेंस के क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं जो ऑलरेडी नीट और सी ई टी में आ चुके हैं। तो आप लोग बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हैं अगर आप क्रैश कोर्स अटेंड नहीं करते हैं। तो क्रैश कोर्स अटेंड करो, जितना हो सके उतना फ्री में फायदा उठाओ और जितना हो सके उतना मेहनत करो, क्योंकि टाइम टेबल किसी भी वक्त आ सकता है। आप बस बने रहो हमारी चैनल के साथ, हम आपके लिए नए नए अपडेट्स, नई नई वीडियोस और नए नए टॉपिक्स लाते रहेंगे। चलिए मिलते हैं जल्दी, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ढिंडोरा पीट दो, GYAN LAB चैनल जितना हो सके उतना शेयर कर दो। Thank you, stay tuned, take care, see you soon.